आज हम बात करने वाले हैं स्रीलंका के वर्ल्ट E20 2014 के फुल स्क्वेट के बारे में स्रीलंका ICC वर्ल्ट E20 2014 के चैंपियन थे स्रीलंका के टीम ने टोटेल 6 मैचेस खेले थे और जिसमें से 5 मैचेस में जीते थे स्रीलंका के उस वर्ल्ट E20 चैंपियन स्क्वेट में रहने वाले बैचमेंस थे महिला जयावर्द ने ये एक राइट हैंडेट टॉप ओडर बैचमें थे और टीम के हाइस रन स्कोरर थे लाहिरू तिरिमा ने ये एक लेफ्ट हैंडेट बैचमें है जो की टीम के मिडिल ओडर में बैटिंग करते थे स्रीलंका के उस स्क्वेट में रहने वाले उटकेट कीपर्स की बात करे तो वो थे कैप्टेइन दिनेश चंदिमाल जो की एक राइट हैंडेट और टॉप ओडर के बैचमें है कुमार संगाकारा ये एक लेफ्ट हैंडेट बैचमें थे और टीम के मिडिल ओडर के बैचमें थे कुसल परेरा ये एक लेफ्ट हैंडेट बैचमें है जो की टीम के ओपेनिंग बैचमें थे स्रीलंका के टीम में रहने वाले ओल राउंडर की बात करे तो वो थे बैटिंग उल राउंडर तिलकरतने दिल्शान ये एक Right Handed Opening Batchman और Part Timer Right Term Up Break Buller थे बैटिंग उल राउंडर Engelo Matthews ये एक Right Handed Middle Order Batchman और Right Term Medium Buller है बोलिंग उल राउंडर थिसारा परेरा ये एक Left Handed Lower Middle Order Batchman और Right Term Medium Fast Buller थे batting all rounder sekuge prasanna ये एक right handed lower middle order batsman और leg break bowler है bowling all rounder चतुरंगादी सिल्वा है एक left handed lower middle order batsman और slow left arm orthodox bowler है स्रिलंका के उस world champion squad में रहने वाले spin gain barjack थे rangana herat ये एक slow left arm orthodox bowler है और team के second highest y taxes के षेकर थे अपस्पिन बोलर सचित्र सेननाय के जो की एक राइटर्म और ब्रिक बोलर है और अपस्पिन बोलर अजन्था मेंडिस ये भी एक राइटर्म और ब्रिक बोलर ही थे आखिरकार श्रिलंका के पास रहने वाले तेज गेन बाजों की बात करे तो वो थे लसित मलिंगा ये एक राइटर्म फास्ट बोलर थे और टीम के वाइस कैप्टेन वी थे लुवन कुलसेकरा ये एक राइटर्म फास्ट मीडियम बोलर थे और टीम के हाइस टुकेट टेकर थे सुरंगा लेकमल ये एक राइटर्म फास्ट मीडियम बोलर है इनको खेलने का मौका नहीं मिला था अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो फिर प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए आपके हिसाब से बेस्ट प्लेइंग 11 कॉमेंट्स कीजिए हो सके तो प्लीज इस वीडियो को शेर कीजिए और आखिर कर प्लीज हमारे चैनल क्रिकेट लबर को सब्सक्राइब कीजिए